कंचन टीवी देखने वाले सारे दर्शकों ने प्रदीप हरियाणवी की राम राम। कंचन टीवी की टीम इस टाइम यादगार गुरुद्वारा सच्चा सौदा में पहुंची है, जो कि प्रबंधक कमेटी का जो चुनाव के ऊपर मसला चला हुआ उसके बारे में आप एक बार बात करेंगे। क्या रणनीति बनाई आज के बाद?
ऐसा है जो हमारा हरियाणा गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के इलेक्शन ड्यू है, काफ़ी समय से सरकार करवा नहीं रही, उनको लेकर आज एक महापंचायत थी यहाँ पे यादगार गुरुद्वारा सच्चा सौदा में पूरे हरियाणा की संगत आई हुई थी।
जी। जी।
और एक जो उस जो सरकार ने कमेटी बनाई हुई है हरियाणा गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अंदर, उसमें जो उनका व्यवहार है वो पिछले दिन ही अच्छा नहीं था गुरुद्वारों की सेवा संभाल के अंदर, और उनकी कुछ आपत्तिजनक वीडियो सामने आई जिसमें संगत में काफ़ी रोष था।
जी। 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 जी।
उसके चलते पूरे हरियाणा में संगत की जिला वाइज महापंचायतें सिख संगत की आयोजित हो रही हैं। उसी के आज चलते जींद डिस्ट्रिक्ट की तरफ से सफीदों में आज गुरुद्वारा यादगार सच्चा सौदा में आज वो महापंचायत थी।
जिस तरीके से आज चौथी महापंचायत थी, तो आपका जो हर डिस्ट्रिक्ट में ऐसी पंचायत कर रहे हो आप?
जी हाँ, इसके बाद 20 तारीख को यमुनानगर में है तो हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये पंचायतें हो रही हैं।
जी। और वोटिंग का किस क्या हिसाब रहेगा? वोटिंग बन रही है या फिर वोट किस तरीके से कर सको, एक बार दर्शकों को बता।
जब ये पंचायतें शुरू हुई उसके चलते सरकार ने वोटिंग बनाने की प्रक्रिया तो शुरू कर दी, लेकिन अभी इलेक्शन का शेड्यूल सरकार अभी भी नहीं जारी कर रही।
ठीक है, ठीक ठीक।
तो इसी वजह में और भी हमारा पिछले दिनों ही करनाल में बेअदबी की घटना हुई गुरु ग्रंथ साहब जी की, कई मसलों को लेकर आज सिख पंचायत थी।
जी।
तो हमारे साथी जो हरियाणा लेवल पर जो पहले दिन से पंचायतों को आयोजन कर रहे हैं वो भी आज हमारे बीच में आए हुए हैं, आप उनसे पूछें आगे की कार्रवाई।
जी। धन्यवाद। नमस्कार जी, क्या आगे की क्या रणनीति है अपनी?
नमस्कार जी। देखो, किसी भी मंदिर या गुरुद्वारा सरकार किसके में, में दखल अंदाजी नहीं होनी चाहिए।
ठीक बात है,
ये जो काम है ये संगत का होता है, ये संगत पर ही छोड़ के रखना चाहिए।
बिल्कुल जी।
ये जो हरियाणा की BJP आरएस सरकार है, ये चाहती है कि गुरु घरों पर भी कब्जा किया जाए।
जी। ठीक बात है
इसी को लेकर इन्होंने जो एक कमेटी है सरकारी लोगों की, इनके चेते लोग हैं, वो कमेटी हरियाणा की संगत पर थोपी है।
जी। जी।
और जो उनका व्यवहार है, जैसे सरपंच साहब ने बताया, वो कुछ अच्छा नहीं रहा। आपत्तिजनक उनकी वीडियो है, जो मर्यादा होती है कि गुरु घर में बोलने की, उस मर्यादा का उल्लंघन किया उन्होंने।
जी।
गोलखों के जो ताले हैं वो काटे गए।
जी।
इसी को लेकर पूरे हरियाणा की संगत में रोष था कि ये कमेटी हमें मंजूर नहीं, और सरकार जितना जल्दी हो सके हरियाणा में गुरुद्वारा कमेटी का इलेक्शन करवाए।
जी।
जो लोग, जो सेवादार संगत अपने वोट द्वारा चुने, उन्हें संगत मानेगी, उन्हें मान्यता देगी और वही गुरु घरों की सेवा करेंगे।
जो आपका कैंडिडेट होगा वो सिख समाज का ही होगा और उसको पूरा नाम ज्ञान का पूरे पूरी जानकारी होगी।
बिल्कुल बिल्कुल, उसने अमृतधारी जो है सिख होना चाहिए और उसको पांच बाणी है जो हमारे पढ़ी जाती हैं उसका नितनेमी होना चाहिए।
जी। जी।
किसी प्रकार का भी नशा ना करता हो, किसी प्रकार की पार्टी में उसकी इन्वॉल्वमेंट ना हो, ऐसा ही जो लोग होगा, जो सेवा करने वाला आदमी होगा, वही सेवादार चुना जाएगा, ना कि कोई ऐसा जो जिसकी समाज में छवि खराब हो ऐसा आदमी कैंडिडेट नहीं चुना जाता।
जी। ठीक बात, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ जी सर, नमस्कार।
नमस्कार जी।
जी बताइए आगे की जो यमुनानगर में मीटिंग है, जो महापंचायत है, उसके बारे में।
आज ये हमारी चौथी सिख पंचायत थी, पांचवी यमुनानगर में है, जगाधरी अनाज मंडी में।
जी।
और जो हरियाणा सरकार गुरुद्वारा कमेटी में इन्वॉल्वमेंट कर रही है, उसके खिलाफ पूरी हरियाणा की सिख संगत में रोष है।
जी।
उसको लेकर ही ये पंचायतें की जा रही हैं।
जी।
नवंबर के आखिरी में गुरुद्वारा नाडा साहिब जो पंचकूला में है, वहाँ यदि सरकार नहीं मानती, नहीं इलेक्शन करवाती, तो वहाँ हम एक बड़ा कट करके वहाँ से मुख्यमंत्री को घेरने के लिए चंडीगढ़ में जाएंगे।
जी।
और मुख्यमंत्री को भी सीधी चेतावनी है, भाई हमारे गुरुद्वारों में अपनी इन्वॉल्वमेंट बंद कर दे। हमारे पूरे समाज में एकजुट होकर इसमें रोष है, हम बिल्कुल ये चीज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। जो मुख्यमंत्री की बनाई ये फर्जी लोगों की कमेटी है, सरकारी लोगों की, ये हरियाणा की समूह संगत को बर्दाश्त नहीं है, उसके खिलाफ ये पंचायतें हो रही हैं और पूरी एकता के साथ हम इस सरकार के खिलाफ लड़ रहे हैं। और इसके साथ ही जो हमारे सिखों के और दूसरे मसले हैं, भाई जो आने वाले समय में यदि इलेक्शन आता है कैसे लोगों को आगे लेके जाना है, गुरुद्वारों के प्रबंध कैसे और अच्छे हो सकते हैं, या जो हमारे और भी कुछ मसले हैं समाज के, उन सारों पर भी इन पंचायतों में चर्चा होती है और सारे अलग-अलग जगह से लोग आते हैं, तो उसके भी हम हमारी अपनी रूपरेखा बनी हुई है और इसके खिलाफ हम चलते रहेंगे।
जी। हम वोटिंग के मसले पे बात करेंगे, जैसे कि एक नामधारी और पगड़ीधारी वोटिंग कर सकता है या आम आदमी भी?
हाँ, इसमें जो गुरसिख है उसी का वोट बनेगा, वो ही इलेक्शन लड़ सकता है।
हाँ। जी। जी।
जो अमृतधारी होंगे, अच्छे लोगों को ही लड़ाया जाएगा।
जी।
सबसे पहले तो वोट बनाने का काम चल रहा है। अपनी पूरी सिख संगत से अपील है, मीडिया के रास्ते भी, वो सभी अपनी जिम्मेदारी समझो।
जी। जी।
सबसे पहला काम अपना वोट का अधिकार है।
जी जी।
वोट बढ़ेगा तो तभी आप वोट डाल सकते हो, तभी हम BJP को हरा सकते हैं।
जी।
तो इसलिए वोट बनाने की प्रक्रिया चल रही है।
जो
एक से तीस सितंबर पटवारियों के थ्रू जो अधिकारियों ने ड्यूटी लगाई हुई है, सारे वोट बनवाओ और उसके बाद जो भी इलेक्शन आएगा तो हम अच्छे लोगों को आगे लेके आएंगे।
जी। जो अपनी यमुनानगर में महासिख पंचायत है, उसमें लगभग कितने लोगों की भीड़ इकट्ठा होने वाली है सिख समाज की?
देखो, जिले वाइज में यही है, आज भी यहाँ पर बहुत सैकड़ों में लोग थे और वहाँ भी ऐसी हर ज़िले में देखो, ये कोई संगठन या कोई ग्रुप नहीं कर रहा, ये संगत से लोग हैं।
जी। जी जी। ठीक।
हम सारे अपने कौमी मसले पर एक हैं। सरपंच साहब हैं, इनकी पूरी सरपंच एसोसिएशन आज आई हुई थी, सारे इनके साथ थी सरपंच।
जी जी।
हम किसान यूनियन से हैं सारे लोग, तो अलग अलग सारे फील्ड चाहे अलग अलग हैं सभी के, पर इस काम में हम सारे इकट्ठे होकर सामूहिक तौर पर ये कर रहे हैं।
जी। जी जी।
किसी एक ग्रुप, किसी किसी ये संगठन का काम नहीं है, हाँ सामूहिक है।
ये ये सामूहिक और धर्म का काम है।
अब वहाँ की जो हमारे वहाँ जो लोग हैं वो जिम्मेदारी ली है, उसमें कुछ किसान यूनियन के लोग हैं, कुछ सामाजिक संस्थाओं के लोग हैं, तो इस प्रकार से चल रहा है।
ठीक बात।
इसमें कोई किसी तरह का कोई राजनीतिक एजेंडा नहीं है।
ठीक बात।
राजनीति को तो इसमें से हमने बाहर निकालना है, उसके लिए ये लड़ाई है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका कंचन टीवी से बात करने के लिए।
थैंक यू, धन्यवाद।